मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, इंडियन Geography और वर्ल्ड Geography और Physical Geography, तो इन सबके कुल मिलाकर 5000 से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम लोग इस सीरीज़ में कवर अप करेंगे। सो अगर आप लोगों ने अभी तक इस सीरीज़ को देखने के लिए चैनल को ज्वाइन नहीं करा है, सो आई सजेस्ट यू कि भाई चैनल को तुरंत ज्वाइन करिए। ये वीडियो नंबर सेकंड है। हर कितने क्वेश्चंस आप अपने एंड से कर पा रहे हैं और कहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है, पूरी कोशिश रहेगी कि हर एक क्वेश्चन में जितना ज़रूरी है उतना एक्सप्लेन किया जाए उसको। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। आगे बढ़ने से पहले चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए। सो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि कोष्ण तथा शीत सागरीय धाराएँ, यानी कि वार्म और कोल्ड ओशियन करंट्स जहाँ पर मिलती हैं वहाँ पर ऐसा पूरा एनवायरनमेंट क्रिएट होता है जहाँ पर ब्रीडिंग बहुत तेज़ी से होती है मछलियों की, और ये पूरा एरिया जो होता है वो मत्स्यन के लिए एकदम सूटेबल होता है। अब यहाँ पर मत्स्यन की अगर हमने बात करी है तो क्या कंडीशंस है, कैसे, अ, कौन सा एक एरिया जो है वो मत्स्यन के लिए सूटेबल हो सकता है। तो सबसे पहली बात हम बात करते हैं लेटिट्यूड्स की। कौन-कौन सा लेटिट्यूड है जिसके बीच वाला एरिया जो है मत्स्यन के लिए, फिशरीज़ के लिए, अ, बड़ा ही सूटेबल रहता है। तो ये आपका 40 डिग्री लेटिट्यूड से 60 डिग्री लेटिट्यूड के बीच का जो एरिया है, यहाँ पर मत्स्यन की परिस्थितियाँ बनती हैं। मत्स्यन की परिस्थितियों की जब मैंने बात करी तो कैसी परिस्थितियाँ, एक तो है छिछला समुद्र होना चाहिए यहाँ पर। दूसरा, दूसरी कंडीशन क्या है, यहाँ पर प्लैंकटन या फिर फाइटोप्लैंकटन जो पौधे हैं इनकी प्रचुरता होनी चाहिए। तीसरा, यहाँ पर ठंडी और गर्म धाराएँ या फिर ठंडी और गर्म, अ, समुद्री जलधाराएँ जो हैं वो आपस में मिलनी चाहिए। ठीक है, ठंडी और गर्म समुद्री जलधाराएँ जो है वो यहाँ पर मिलनी चाहिए। तो ये तीन पॉइंट हैं जो आपको बेसिकली याद रखने हैं कि अगर आपसे एग्जामिनेशन में पूछ ले कि फिशरीज़ के लिए कौन सी कंडीशंस जो हैं वो सूटेबल हैं, तो पहली बात छिछला समुद्र होना चाहिए, दूसरी बात ठंडी और गर्म, अ, जलधाराएँ वहाँ पर मिलनी चाहिए, और तीसरी बात है कि प्लैंकटन पौधों की प्रचुरता वहाँ पर होनी चाहिए। लेटीट्यूड पूछ लिया जाए तो आपसे 40 डिग्री से 60 डिग्री के बीच होना चाहिए। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है ग्रैंड बैंक ये स्थित है उत्तरी अमेरिकी के, अ, पश्चिमी तट पर, पश्चिमी यूरोपीय तट पर, उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर या फिर अफ्रीका के पूर्वी तट पर। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा, ऑप्शन सी, यानी कि जो, अ, नॉर्थ अमेरिका है उसके ईस्टर्न कोस्ट पर। ठीक है, नॉर्थ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट का मतलब क्या हो गया, नॉर्थ अमेरिका में कौन-कौन सी कंट्रीज शामिल है, ज़रा कमेंट सेक्शन में ये आप लोग बताइएगा। दूसरी बात, जब हम ग्रैंड बैंक की बात कर रहे हैं तो ग्रैंड बैंक कौन सी कंट्री के ईस्टर्न कोस्ट पे है, क्योंकि जब हमने उत्तरी अमेरिका की बात करी तो पूरे हम नॉर्थ, अ, अमेरिकन कॉन्टिनेंट की बात कर रहे हैं। बट आप ये बताइएगा कि ग्रैंड बैंक कौन सी कंट्री की जो किनारे हैं वहाँ पर है ये, वहाँ पर बेस्ड है। अच्छा, ये एक चीज़ के बारे में याद रखिएगा, ये फिशरीज़ के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो दो जलधाराएं हैं, समुद्री जलधाराएं, वो वहाँ पर आकर मिलती हैं। एक वार्म कोल्ड करंट वार्म करंट आता है और एक है आपका कोल्ड करंट। तो ज़रा ये बताइएगा ये दोनों कौन-कौन से करंट हैं जो यहाँ पर आकर मिलते हैं ग्रैंड बैंक पे। इससे एसोसिएटेड अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब चैनल जो हमारा है उस पर आप वीडियो देख सकते हैं। ग्रैंड बैंक के ऊपर स्पेसिफिकली एक वीडियो आएगा। यहाँ पर देखिए जितने क्वेश्चंस मैं आपसे पूछ रहा हूँ ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे ही। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है भूगोल में नवनियतिवाद, इसके सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अब ये कुमारी सैम्पुल ने किया, ये किया जी टेलर ने, ये रेटजेल ने किया, या फिर ये हंटिंगटन ने किया। तो किसने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? जी टेलर, यानी कि ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, इसमें पूछा जा रहा है कि अपनी पुस्तक इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल Geography में जे ई स्पेंसर और डब्ल्यू एल थॉमस इन्होंने विश्व को कितने सांस्कृतिक भागों में विभाजित किया है। तो ये आपको बताना है कितने सांस्कृतिक भागों में इन्होंने विश्व को विभाजित किया है, नौ, दस, ग्यारह या फिर बारह। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन सी, यानी कि ग्यारह भागों में इन्होंने दुनिया को कल्चरल बेस्ड पर डिवाइड करा है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपको एक तरफ ये दिया हुआ है समुदाय के बारे में और एक तरफ उनसे एसोसिएटेड कंट्री दे रखी है। सो, अगर हम बात करते हैं कुर्द की, तो कुर्द बांग्लादेश में नहीं रहते हैं, इनका बांग्लादेश से कोई रिलेशन नहीं है। ये आपके ईरान, इराक, तुर्की और सीरिया, यहाँ पर ये समुदाय रहता है। ठीक है, अब ईरान की भी बात करें तो ईरान में अगर बहुत स्पेसिफिक पूछा जाएगा तो वेस्टर्न ईरान, इराक में पूछा जाए तो उत्तरी इराक, टर्की में पूछा जाए तो साउथ ईस्टर्न टर्की, और सीरिया में पूछा जाए तो आपका नॉर्थ सीरिया या फिर उत्तरी सीरिया। अच्छा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा ईरान, इराक, टर्की और सीरिया इनकी करेंसी क्या-क्या है, ये ज़रा कमेंट सेक्शन में बताइएगा इन चारों देशों की करेंसी क्या-क्या है। सो, पहला तो यहाँ पर होगा नहीं, पहला तो यहाँ पर हो गया इनकरेक्ट क्योंकि बांग्लादेश से एसोसिएटेड करा गया है इसको। अच्छा, मधेशी की बात करें तो ये नेपाल में इनका रिलेशन है इस समुदाय का, सही है। रोहिंग्या, ये तो मुझे लगता है आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा कि भाई म्यांमार से इनका रिलेशन है। सो, हमारा आंसर क्या होगा, जिसमें सेकंड और थर्ड जो है वो दिए होंगे। सो, सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर आप विचार करें और नीचे दिए गए कूट से जो है सही उत्तर का आप चयन करें। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं जो पहला स्टेटमेंट है कि क्यूबा को विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है, ये वाली बात तो सही है। दूसरा है हांगकांग चीन का विशिष्ट प्रशासनिक प्रदेश है, दिस इज ऑल्सो करेक्ट. इसके बाद थर्ड स्टेटमेंट है कि संसार में संयुक्त राज्य अमेरिका दूध का अग्रणी उत्पादक है, तो भाई ये गलत है क्योंकि इंडिया इस मामले में टॉप पर है, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा इनकरेक्ट। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया एक संघीय राज्य है, this is also correct. So हमारा आंसर क्या होगा, वन टू एंड फोर। अच्छा, एक चीज़ ऑस्ट्रेलिया के बारे में और समझते हैं कि ऑस्ट्रेलिया एक संघीय राज्य है, तो कौन-कौन से राज्यों का ये संघ है ये आपको और पता होना चाहिए कि New South Wales, Queensland, South Australia, Tasmania, Victoria, उत्तरी क्षेत्र, ऑस्ट्रेलियाई राजधानी क्षेत्र और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, ये ऑस्ट्रेलिया का जो पूरा संघ है उसमें शामिल राज्य हैं, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, one two and four, that means option D जो है वो यहाँ पर सही होगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा जा रहा है आपसे निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है। अब यहाँ पर आपको दिया हुआ है पहला कि बोस्निया एक ऐसा देश है जो कि आपका बाल्कन्स वर्ग से संबंधित नहीं है, ठीक है। अब कौन सा सही नहीं है ये आपको यहाँ पर चूज करना है। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया का उत्तरी पूर्वी भूभाग भूमध्य सागरीय जलवायु से प्रभावित नहीं होता। नोवा स्कोटिया कोयला क्षेत्र कनाडा में लोकेटेड है। वर्तमान में विश्व के देशों में चीन कपास का सबसे बड़ा उत्पादक है। सो, यहाँ पर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट सही है, थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही है और फोर्थ स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही है। अच्छा, नोवा स्कोटिया को ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि ये कोयला क्षेत्र के बारे में बात हो रही है और एग्जामिनेशन में कई बार ये जो आपका कोल फील्ड्स हैं इनसे रिलेटेड या फिर कोल जो एरिया है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि नोवा स्कोटिया कहाँ पर है लोकेटेड, कनाडा में। अच्छा, बोस्निया की जब हम बात कर रहे थे तो ये जो है बाल्कन्स वर्ग से संबंधित नहीं है, ये वाली चीज़ यहाँ पर इनकरेक्ट है, ठीक है। बाकी ये सब यहाँ पर सही है। तो हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए, क्योंकि ये इनकरेक्ट है, बाकी ये सारे जो हैं वो कैसे हैं, सही हैं। अच्छा, अगर हम बात करते हैं किसकी, बाल्कन्स वर्ग की, तो बाल्कन्स वर्ग में कौन-कौन सी कंट्रीज शामिल हैं ये और समझ लीजिए। तो एक है आपका अल्बानिया, अल्बानिया के अलावा दूसरी कौन सी है आपकी, बोस्निया, ठीक है। इसके अलावा आपका है हैजर गोवानिया या गोविना। इसके अलावा जो है बुल्गारिया है, बुल्गारिया के अलावा कोसोवो, कोसोवो के अलावा है आपका मेसोडोनिया और इसके अलावा है मोंटेग्रो, मोंटेनेग्रो, ठीक है। सो ये कंट्रीज हैं जो कि आपकी बाल्कन्स वर्ग में संबंधित हैं। तो बोस्निया ऐसा देश है जो बाल्कन वर्ग से संबंधित नहीं है, ये इनकरेक्ट है क्योंकि ये एसोसिएटेड है। तो Albania, Bosnia, Herzegovina, Bulgaria, Kosovo, Macedonia और मोंटेनेग्रो, ये जो कंट्रीज हैं ये इससे एसोसिएटेड है। मतलब इन टोटल सेवन कंट्रीज हैं जो कि इससे एसोसिएटेड हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, यहाँ पर आपको स्टेट ये दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश पीसीएस 2024 के लिए क्या स्ट्रेटेजी है CAREER MITRA की तरफ से, और जो आपका समीक्षा अधिकारी का पेपर है इसके लिए क्या स्ट्रेटेजी है, क्या कुछ हम आपको प्रोवाइड करेंगे अपने इस कोर्स में। तो सबसे पहली चीज कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा which is based on NCERT and standard books, एकदम समराइज्ड फॉर्म में, और सिर्फ उतना जितना पीसीएस और समीक्षा अधिकारी के लिए आवश्यक है वो सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड रहेगा। समराइज्ड की नोट्स रहेंगे। अब समराइज्ड की नोट्स का मतलब क्या है, एक तो आपकी ये हो गई कंप्लीट समरी जिसमें हम स्टैंडर्ड बुक्स और एनसीईआरटी दोनों को कवर अप करेंगे। दूसरा समराइज्ड की नोट्स का मतलब हो गया टू द स्पेसिफिक, एकदम cut to cut point wise रहेगा। इसके बाद in short PDF of all subject, that means कि अगर आप पॉलिटी की बात करते हैं तो आर्टिकल्स की बात करेंगे तो सिर्फ उतने आर्टिकल्स के अंदर इंक्लूडेड रहेंगे जो कि पिछले दो साल में हाईलाइटेड रहे हैं। और जो एवरग्रीन आर्टिकल है, एवरग्रीन से मतलब है अगर आप फंडामेंटल राइट्स की बात करेंगे, आप डीपीएसपी की बात करेंगे, आप, अ, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड कुछ आर्टिकल्स की बात करेंगे, तो जो एवरग्रीन है जो अब तक पूछे ही गए हैं उनको इंक्लूड किया जाएगा, और वो आर्टिकल्स जो कि पिछले दो साल में लाइमलाइट में रहे हैं, न्यूज़ में रहे हैं, उनको यहाँ पर इंक्लूड किया जाएगा। सिमिलरली अदर सब्जेक्ट्स में भी, जैसे अगर हम Geography की बात करें तो इसमें उन, अ, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उनको शामिल किया जाएगा, या नेशनल पार्क उनको शामिल किया जाएगा जो पिछले दो साल में न्यूज़ में रहे हैं। That means ये जो आपका इन शॉर्ट पीडीएफ रहेगा ये टोटली रहेगा आपका करंट अफेयर्स के बेस्ड पर, और जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए, अ, क्वेश्चंस थे उनके बेस्ड पर जो भी चीजें समराइज हो सकती हैं उनको एक जगह समराइज फॉर्म में करके इन शॉर्ट पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा 2500 करंट अफेयर्स बेस्ड जीएस के क्वेश्चंस रहेंगे, यानी कि static portion which is associated with the current affair, ये 2500 क्वेश्चन रहेंगे और ये डिस्क्रिप्टिव रहेंगे, यानी कि हर एक क्वेश्चन में आपको फुल डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया जाएगा जो कि आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अलावा मंथली करंट अफेयर्स ये आपका समराइज्ड फॉर्म में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अब ये सारा मटेरियल एक बार में प्रोवाइड नहीं होगा, चैनल पर इससे रिलेटेड वीडियोस आते रहेंगे और आपको ये मटेरियल पीडीएफ की फॉर्म में मिलता रहेगा। टोटल ये जो हमारा, अ, सेशन रहेगा, यानी कि जो हमारा ये पूरा, अ, प्रोग्राम है, ये स्टार्ट होगा आपका 1 अगस्त से, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ अगस्त से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं इसको, बट इसके लिए ज्वाइन करने के लिए आपको जो पेमेंट करना होगा वो आपको पहले ही करना होगा, सीट आपको अपनी अलॉट करानी होगी। uppcs की बात करें तो पंद्रह सौ रुपये इन टोटल ये फीस रहेगा, जिसमें कंप्लीट जीएस का, अ, सब्जेक्ट रहेगा, कुछ भी यहाँ पर छोड़ा नहीं जाएगा, जितना इंपॉर्टेंट है सब कुछ रहेगा। टारगेट है हमारा 2024 का पीसीएस। इसमें ना सिर्फ आप प्री क्वालिफाई करेंगे बल्कि मेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो मॉडल आंसर्स हैं वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते रहेंगे। यानी कि मॉडल आंसर्स का मतलब है जो क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं उन पे, उनके जो मॉडल आंसर्स हैं वो क्या हो सकते हैं और जो आगे पूछे जा सकते हैं उनके मॉडल आंसर्स क्या होंगे। तो इस तरीके से आपको वीकली बेसिस पर दो पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा दो क्वेश्चन का। सो इसको आप कंटिन्यूसली मतलब प्री के साथ में आप मेंस की तैयारी पैरेलली कर सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं जो आपका समीक्षा अधिकारी का पेपर होगा। तो समीक्षा अधिकारी के पेपर के लिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ की फीस रहेगी, जिसमें आपको जीएस का कंप्लीट मटीरियल प्रोवाइड किया जाएगा और ये आपका न सिर्फ प्री के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा बल्कि मेंस के लिए भी यहीं से आपको सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी, कुछ भी सेपरेट आपको नहीं पढ़ना होगा। इसके अलावा फाइव हंड्रेड रुपीज़ ये हिंदी का कोर्स रहेगा, जिसके अंदर आपको कंप्लीट हिंदी अभी प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगा, इसके बाद फिर मेंस के लिए भी हिंदी इसी के अंदर इंक्लूड रहेगी। That means pre से लेकर मेंस तक सिर्फ एक ही बार आपको पेमेंट करना रहेगा, which will be two thousand rupees. इस सिमिलरली अगर हम पीसीएस की बात करें तो इसमें आपको सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का ही पेमेंट करना होगा, वन टाइम में पेमेंट रहेगा और ये आपका कंप्लीट रहेगा प्री से मेंस तक का। तो सब कुछ आपको यहीं पर प्रोवाइड किया जाएगा, आपको कहीं कुछ भटकने की जरूरत नहीं है। जल्दी से जल्दी आप इस प्रोग्राम में एंटर करें और जो पेमेंट है वो आपको पेमेंट कैसे करना है ये चीज़ यहाँ पर और समझ लीजिए। पेमेंट करने के लिए आप nine zero two seven two eight one three seven six इस नंबर पर गूगल पे कर सकते हैं, या फिर आप कोटक महिंद्रा बैंक का जो एक पूरा अकाउंट डिटेल है ये डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप जो अकाउंट डिटेल है वहाँ पर उस डिटेल्स पर जाकर आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, पेमेंट करने के बाद आपको सिंपली इसी नंबर पर nine zero two seven two eight one three seven six पर टेलीग्राम के थ्रू मुझे मैसेज करना होगा और अपना जो आपने पेमेंट करा है उस पेमेंट का स्क्रीनशॉट वहाँ पर शेयर करना होगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में आपको पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है कि भौमिक मील की दूरी समुद्री मील से कम होती है। तो अच्छा, यहाँ पर हम पहले बात ही कर लेते हैं कि भौमिक मील और समुद्री मील इसमें कितने कितने का मतलब कितने मीटर इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं, क्या इसकी दूरी है। तो अगर हम समुद्री मील की बात करें तो ये इन टोटल रहता है आपका आठ एक हज़ार आठ सौ बावन मीटर। ठीक है, जबकि हम भौमिक मील की बात करें तो ये आपका रहता है एक हज़ार छः सौ नौ मीटर। सो ऑब्वियसली बात है कि भौमिक मील समुद्री मील से कम होता है। तो ये तो हमारा स्टेटमेंट हो गया सही। इसके बाद हरमेटन, ये पूर्वी अफ्रीकी तट की धूल भरी आंधी है, तो धूल भरी पवन तो है ये, ये तो बात सही है, लेकिन ये आपका पूर्वी अफ्रीकी तट की नहीं है, it should be western, western अफ्रीकी कोस्ट, यानी कि पश्चिमी अफ्रीकी तट इसको होना चाहिए था। That is why ये स्टेटमेंट यहाँ पर इनकरेक्ट है। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। थर्ड स्टेटमेंट है कि ग्रीस तथा अल्बानिया ये जो है आइबेरियन प्रायद्वीप के भाग हैं। अच्छा, आइबेरियन प्रायद्वीप की बात चली है तो उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आइबेरियन प्रायद्वीप में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं, तो इसमें आती है आपकी स्पेन, इसमें आती है पुर्तगाल, इसके अलावा एक छोटा सा देश है आपका एंडोरा, ये इसमें इंक्लूडेड है। इसके अलावा जिब्राल्टर, ये इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो ये चार इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। ग्रीस और अल्बानिया ये इसके पार्ट नहीं है। ठीक है, सो हमारा आंसर क्या होगा, सिर्फ पहले वाला होगा जिसमें बात करी गई थी भौमिक दूरी और समुद्री दूरी की, कि भौमिक दूरी जो है वो कम होती है समुद्री दूरी से। तो सिर्फ पहला वाला जो हमारा है वो यहाँ पर सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि कौन सा है जो कि सुमेलित है। ठीक है, जो कि सुमेलित है वो आपको बताना है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें किसकी, जो यहाँ पर ये युग्म दे रखे हैं, ये दे रखा है आपका पैराग्वे। पैराग्वे की जब हम बात करते हैं तो ये यहाँ पर पंपास घास के मैदान नहीं पाए जाते हैं। ये कहाँ पर पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं आपके अर्जेंटीना में। ठीक है, अब अर्जेंट इसको याद कैसे रखेंगे भाई, पंप करें अगर किसी को हार्ट अटैक पड़ जाए तो आप अर्जेंटली उसको पंप करना पड़ेगा। तो यहाँ से आप सिंपली इसको पंप समझ लीजिए, पंपास को, और यहाँ पर इसको अर्जेंट समझ लीजिए। ठीक है, तो अर्जेंटली पंप करना पड़ेगा तभी कोई व्यक्ति जो है अगर हार्ट अटैक से ग्रसित है तो वो रिकवर कर सकता है, अर्जेंटली उसको पंप करना पड़ेगा। ठीक है, तो पहला वाला तो यहाँ पर हो गया गलत। दूसरा है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका मनीटोबा। अब मनीटोबा ये कनाडा का एक प्रांत है, कहाँ का है, कनाडा का।
ना कि अमेरिका का। तो ये भी यहाँ पर इनकरेक्ट है। इसके बाद मोरक्को और एटलस पर्वत की बात करी गई है। तो एटलस पर्वत ये मोरक्को में विस्तारित हैं, यानी कि एक्सटेंडेड है। ये वाला स्टेटमेंट यहाँ मतलब ये वाला पेयर जो है यहाँ पर हमारा सही होगा। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया में किम्बरले की बात करी गई है। तो किम्बरले की जो प्रसिद्ध खान है ये आपका साउथ अफ्रीका में है, साउथ अफ्रीका में, ना कि ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर हमारा इनकरेक्ट होगा। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ पर जो पंपास दिए हुए हैं घास के मैदान, ये आपका पैराग्वे में नहीं है, ये कहाँ पर है? अर्जेंटीना में है। कि अर्जेंटली पंप करो तभी कोई व्यक्ति जो है हार्ट अटैक से बाहर आ सकता है, तो अर्जेंटली पंप करना पड़ेगा। मिनीटोबा की बात करें, कनाडा में है। एटलस पर्वत ये आपका मोरक्को में विस्तारित है, एक्सटेंडेड है, दिस इज करेक्ट. और किम्बरले की बात करें तो ये आपका साउथ अफ्रीका में है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपको दो लिस्ट दी हुई है और आपको यहाँ पर इनको मैच कराना है। सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, ध्रुव तारे की। तो ध्रुव तारा कौन सी डायरेक्शन में निकलता है, सबको पता है, उत्तर। पृथ्वी की बात करें, पृथ्वी पर क्या है, गुरुत्वाकर्षण। इसके बाद ग्रीनलैंड की बात करें, ग्रीनलैंड कहाँ पर लोकेटेड है आपका, जो आर्कटिक महासागर है वहां पर। इसके बाद विस्फोट की बात करें तो विस्फोट से क्या निकलेगी, ध्वनि निकलेगी। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा one D two A three C four B, ठीक है। ये यहाँ पर हमारा कोड आएगा D A C B. So let's see कौन सा यहाँ पर आंसर होगा, ऑप्शन डी यानी कि डी ए सी बी, ठीक है। ये यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा। सो, इसके साथ ही आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। Thank you so much, bye bye.